जय श्री कृष्णा।
जय श्री कृष्णा जी।
स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ और एस्ट्रो संजय के साथ। कैसे हैं आप लोग, कैसे हैं घर में सब, जरूर बताइएगा। आज आप लोगों के अनुरोध पर फिर एक सवाल लेकर हम दोनों आपके सामने हैं। सवाल आप लोगों की तरफ से आपके वकील यानी कि आपके सर मुझसे पूछेंगे और जवाब एज यूजुअल मैं आपको दूंगी। तो चलें जी, बताएं क्या सवाल है आज आपका?
जी। जी, सवाल ये है त्रिशला जी कि हम और आप कई घरों में वास्तु करने जाते हैं, कई शहरों में वास्तु करने जाते हैं और करके भी आते हैं, लेकिन मुझे एक चीज़ बताइए, कई लोगों को मैंने वास्तु करते हुए देखा है, समझा है, मुझे इस बात का जवाब दीजिए, क्या इस वास्तु में ज्योतिष की भूमिका क्या होती है? क्या कुंडली से वास्तु जोड़ा जा सकता है, या जब हम वास्तु करते हैं तो कुंडली का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी होना चाहिए, अनिवार्य है, क्या ये सही है?
साहब, बिना कुंडली के तो हम जो वास्तु को कर ही नहीं सकते, क्योंकि ज्योतिष का एक भाग है वास्तु।
जी।
ज्योतिष अपने आप में पूर्ण है, पूर्णता है। आपके पास जब तक किसी की कुंडली नहीं है, आप उस व्यक्ति का वास्तु कैसे निकाल देंगे? सपोज करिए किसी की कुंडली के अंदर शुक्र उच्च का बैठा हुआ है, आप उनके घर का वास्तु करने गए, आपने देखा उनका नॉर्थ बहुत अच्छा है और आपने देखा कि उनके घर में साउथ ईस्ट भी बहुत अच्छा है और आपने देखा कि भाई उनके यहाँ सब कुछ बहुत बैलेंस्ड है, सारी चीजें बहुत अच्छी हैं, लेकिन अगर उनकी नॉर्थ की एनर्जी में लग्जरी नहीं है, अगर उनकी नॉर्थ की एनर्जी में शुक्र का कोई भी तत्व नहीं है, तो आप उस घर के वास्तु में प्रॉब्लम्स 101% आपको दिखाई देगी ही देगी।
जी। जी। जी।
आप उस घर के अंदर उस घर के वास्तु को कितना भी बैलेंस करने की कोशिश कर लीजिए, जब तक आप कुंडली में देखकर ये चीज उस घर के वास्तु में नहीं डालेंगे तब तक उस घर का वास्तु प्रॉपर हो ही नहीं सकता, बैलेंस हो ही नहीं सकता।
जी।
घर जिसके नाम से है, घर का जिसका आ, खरीदा हुआ जिसका घर है या जिसको वो प्रॉपर्टी मिली हुई है, जब तक उस व्यक्ति के ग्रह उसकी कुंडलियों को हम उसके वास्तु की कुंडली के अनुसार बांधेंगे नहीं, उसको एक दूसरे से मर्ज नहीं करेंगे, तब तक हम किसी घर का वास्तु प्रॉपर कर ही नहीं सकते।
जी।
जैसे कि मैं आपको एक उदाहरण और देती हूँ। सपोज करिए किसी का लोहे का पाया है, आपने सुना होगा पाए क्या होते हैं, आपको पता होगा, सोने का, चांदी का, तांबे का, है ना? तो लोहे का एक तांबा पाया होता है। लोहे का जो पाया होता है, अगर किसी व्यक्ति के लोहे का पाया है और उसका साउथ का घर है, साउथ डायरेक्शन का घर है, बेशक उसकी कुंडली में मंगल बहुत अच्छा है, मंगल बहुत अच्छे उसको रिजल्ट्स दे रहा है, साउथ डायरेक्शन उसको सूट करनी चाहिए, ठीक।
जी।
लेकिन अगर उसका लोहे का पाया है, वही साउथ का घर उसके लिए विनाशकारी साबित हो जाएगा, उसको बर्बाद कर देगा। साउथ डायरेक्शन के अगर रूम में, ऐसा कहते हैं ना कि साउथ वेस्ट का जो रूम होता है वो सबसे बढ़िया होता है घर के प्रमुख के लिए, लेकिन अगर उसका लोहे का पाया है और उसको आपने साउथ वेस्ट में अगर आपने रुकवा दिया, उसको साउथ वेस्ट के कमरे में रख दिया, ऐसा व्यक्ति डिप्रेस्ड हो जाएगा, हर एक चीज में कंफ्यूज्ड हो जाएगा, लाइफ में हर चीज में स्ट्रगल में आ जाएगा, उसकी प्रॉब्लम्स इतनी बढ़ जाएंगी, शारीरिक, मानसिक, आर्थिक, और वो ये कहेगा कि क्या प्रॉब्लम है, घर तो मैंने एकदम वास्तुशास्त्री से बनाया है, साउथ वेस्ट का मेरा बेडरूम है, वही होना चाहिए क्योंकि मैं घर का प्रमुख हूं।
जी। जी।
इसी प्रकार से अगर हमने कोई घर ले लिया और हमारी कुंडली के अंदर राजयोग है, राजयोग है हमारी कुंडली में, बहुत अच्छी बात है, हमने घर ले लिया, किसी वास्तुशास्त्री को बुलवा के पूरे प्लान से हमने वो घर वास्तु के अकॉर्डिंग बनवा लिया। आपने अगर उस जगह के एलिमेंट को चेक नहीं करवाया, आपने यही चेक नहीं करा कि राजयोग लेकर अगर आप रासिक भूमि में नहीं बैठे तो आपका राजयोग काम कैसे करेगा।
ये तो बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी आपने। शायद इसीलिए मेरा खुद का राजयोग आने में बहुत समय लग गया। <laughs> मेरी भूमि और मेरा जो एलिमेंट्स थे शायद गलत थे।
जी बिल्कुल, आपने मुझसे परामर्श नहीं लिया। <laughs>
देखिए, ये गलती तो मैं कर चुका हूँ कि मैंने सही जगह सही लोगों से परामर्श नहीं लिया, लेकिन ये गलती आप बिल्कुल मत कीजिए। आप सही लोगों पर सही जगह पर सही समय पे पहुँचे और सब कुछ ठाकुर जी की कृपा से सब कुछ ठीक हो जाएगा।
वास्तु का एक बहुत बड़ा अपना एक रोल होता है आपकी कुंडली के साथ।
जी।
किसी व्यक्ति को हमारे पास आने की जरूरत नहीं है, अगर उसकी कुंडली हमारे पास है तो हम ये तक पता कर सकते हैं कि उसके घर का नॉर्थ कैसा होगा, उसके घर का ईस्ट कैसा होगा, उसके घर का साउथ कैसा होगा, उसको कौन से घर का डायरेक्शन दुखी कर रहा होगा, परेशान कर रहा होगा।
जी।
अगर आपको याद हो, हमारे पास एक पर्सन आए थे, अगर आपको याद हो, बहुत बुजुर्ग थे और वो लखनऊ से आए थे और उन्होंने अपनी कुंडली दिखाई थी और हमने उनसे ये कहा था कि आपके घर के पीछे वाली जो साइड है वो कच्ची है और उसी वजह से आपके घर में नेगेटिविटीज आ रही हैं और वही जगह आपको पूरी तरीके से बर्बाद कर रही है।
जी। जी।
आप वहां पर कुछ कंस्ट्रक्शन करा दीजिए, आपकी चीजें ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएंगी।
हम तो उनका वास्तु देखने भी नहीं गए थे, हमने तो उनका घर भी नहीं देखा था, ना हमें पता था कि वो किस तरह के घर में रह रहे हैं, उनके घर का क्या रूप रंग है, हमें नहीं मालूम।
जी।
लेकिन कुंडली बोल रही थी, कुंडली बता रही थी। कुंडली को आप एक छोटी सी और बारह खानों का बस एक छोटा सा पेज मत समझिए। कुंडली आपकी पूरी पूरी सृष्टि की जानकारी देती है, आपके इर्द गिर्द के लोगों की, आपके अड़ोस पड़ोस के लोगों की, आपके परिवार के लोगों की, आपके घर की, आपके घर के पेंट की, आपके घर में रखे जाने वाले एक शू रैक तक के बारे में आपकी कुंडली बताती है।
बिल्कुल।
आ, सर तो जानते हैं, मैं आज आप लोगों को बताती हूँ, बहुत सारी कुंडलियां ऐसी होती हैं जिसके अंदर हम उन्हें ये तक देखकर बता देते हैं। मेरे पास एक बहुत बड़े विख्यात वकील आए, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहती पब्लिकली। मैंने उनसे बोला कि आपकी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं पर्सनल तौर पर, इसको खत्म करने के लिए सिर्फ एक तरीका यह है कि आप शूज का कलेक्शन करना बंद कर दीजिए। याद है आपको?
अच्छा सर।
शूज का कलेक्शन करना बंद कर दीजिए। तो उन्होंने बोला आपको कैसे पता कि मुझे सिर्फ शौक ही जूतों का है, मेरे पास जितने जूते होंगे मैं गिनती नहीं कर सकता। मैंने कहा मुझे आपकी कुंडली बता रही है, आप मेरे सामने बैठे हैं और आपकी कुंडली ये चीज मुझे शो कर रही है। तो कुंडली अपने आप में एक बहुत विस्तार जानकारी है आपके बारे में। आपने अगर अपनी कुंडली किसी को दे दी और वो सही जानकार हुआ ना, तो वो ऐसी ऐसी चीजें आपके बारे में पढ़ सकता है जो सिवाय आपके किसी को पता नहीं है। पर लोग गलती क्या करते हैं, लोग ऐसे सही जानकारी वाले लोगों के पास जाने की बजाय छोटी-छोटी चीजों पर आपको जो चीजें ज्ञान दे देते हैं। जैसे किसी ने आपकी न्यूमरोलॉजी देखकर आपको बता दिया, अरे आप तो नंबर वन हैं, आपके अंदर तो बहुत काम करने का जुनून होगा, आप तो बहुत पैशनेट होंगे अपनी लाइफ के लिए, अपने काम के लिए, आपको बहुत ऊंचाइयां चाहिए होंगी, आपको तो अपना नाम बनाने का, अपना यश मान सम्मान आपको पाने का बहुत आपके अंदर जुनून होगा। आप अपने पिता के साथ बिल्कुल भी अच्छे नहीं रह पाएंगे, आपके पिता आपकी किसी बात को नहीं समझेंगे, सम्मान नहीं देंगे। आपने छोटी-छोटी चीजों को सुन लिया, समझ लिया और आपको क्या लगा, ये तो बहुत ज्ञानी इंसान है, इसको तो बहुत कुछ आता है, इसकी नॉलेज तो बहुत बड़ी है, इसको तो बहुत सारी चीजें पता है। बेशक है, ज्ञानी है, पढ़ा है, तभी तो आपको बता रहे हैं, तभी तो आपको पढ़ा रहे हैं। लेकिन अगर आप मुझे ये कहें कि एक न्यूमरोलॉजिस्ट के पास जाकर मैंने अपनी लाइफ को ठीक करने की कोशिश करी है, या मैं सिर्फ एक वास्तुशास्त्री के पास जाकर मैं अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स को दूर करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो मैं बोलूंगी कि हो जाएंगी, लेकिन एक सर्टेन टाइम के बाद वापस से परेशानियां चालू होंगी।
एक निश्चित समय के बाद चक्र वापस से आपकी तरफ घूमेगा और पिछले से दुगनी स्पीड पर घूमेगा। उस चीज को स्टॉप करने के लिए ना आपको किसी ऐसे व्यक्ति की जानकारी में जाना चाहिए जिसे ज्योतिष की पूर्ण नॉलेज हो और जिसे ज्योतिष के ऊपर हर एक चीज मालूम हो, ज्ञान हो, ज्ञात हो और वो उसके साथ आपकी बाकी चीजों को जोड़ सके और उसमें से ही चीजें बाहर निकाल सके।
तो सुना दर्शकों आपने, सही जानकारी, सही लोग और सही समय।
बिल्कुल। तो फिर आते हैं सही चीज, सही जानकारी, सही लोगों के साथ, कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेके। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी, तब तक के लिए राधे कृष्ण।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।